नमस्कार, मैं हूं अंशिता। एक बड़ी पुरानी कहावत है, आपने जरूर सुनी होगी, जैसा बोओगे वैसा ही काटोगे। ये कहावत बीजेपी पर इन दिनों बिल्कुल फिट बैठ रही है। अजीत पवार ने चाचा को धोखा देते हुए खुलकर कह दिया था कि मेरा भी मन करता है CM बनने का, आप मेरे रास्ते की बाधा मत बनिए, आपकी उम्र हो गई है, चार चार बार डिप्टी CM बन चुका, कब तक डिप्टी पर अटका रहूं। लेकिन अजीत पवार के साथ ऐसा लगता है जैसे धोखा हो चुका है। वो डिप्टी भी बने तो दूसरे नंबर के डिप्टी, पहले नंबर के डिप्टी devendrafadnavis हैं और उन्होंने साफ-साफ कह दिया कि CM की कुर्सी खाली नहीं है। मतलब अजीत पवार ज्यादा ऊंचे ख्वाब ना देखें तो बेहतर। इसका मतलब ये हुआ कि आने वाले दिनों में भाजपा, शिंदे और पवार में घमासान और तेज होने वाला है। मतलब जिस सत्ता के लिए महाराष्ट्र में बीजेपी ने सारी तिकड़में लगा दी, वही सत्ता अब उसके लिए जी का जंजाल बन गई है। कुर्सी की लड़ाई अब अंदर खाने तहलका मचा रही है। खैर, ये तो सभी जानते हैं कि एक साल से महाराष्ट्र की सत्ता में हलचल मची हुई है। दो जुलाई को अजीत पवार ने भी बीजेपी के साथ हाथ मिला लिया। बीजेपी ने सोचा अब मामला सेट है, लेकिन जैसा कि Article19 शुरुआत से कह रहा है कि ड्रामा अभी खत्म नहीं हुआ है, बल्कि असली ड्रामा तो अब शुरू होगा, क्योंकि सारी कहानी ही कुर्सी की है। अब एनसीपी और बीजेपी में इसी को लेकर अंदर खाने खींचतान शुरू हो गई है, जो होनी ही थी। खुद सोचिए, अगर अजीत या उनके समर्थकों को कुर्सी नहीं चाहिए होती तो क्या वो अपनों की पीठ में छुरा घोंपते, अपने चाचा को धोखा देते? नहीं ना। इसलिए अभी एनसीपी और बीजेपी की नई-नई दोस्ती को एक महीना नहीं बीता कि तल्खियों की खबरें आने लगी। अब सवाल ये भी है कि दोनों के बीच CM की कुर्सी को लेकर खींचतान शुरू हो गई है, ये अटकलें क्यों लगने लगी? तो इसकी वजह है devendrafadnavis के बयान के बाद आया prafulpatel का बयान। इस बयान ने चर्चा के बाजार को गर्मा दिया है। आप जानते ही हैं कि अजीत के बीजेपी से हाथ मिलाने से पहले ही उनके समर्थक पोस्टर्स लगाते आए हैं कि वो CM बनेंगे। इसलिए जब से अजीत बीजेपी के साथ आए, ये सवाल भी उठने लगा, जिस पर devendrafadnavis ने यह कहकर ब्रेक लगा दिया कि अजीत CM नहीं बनेंगे। फडणवीस ने कहा कि अजित पवार इस बात से अच्छी तरह वाकिफ हैं कि वो मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे और दो जुलाई से पहले हुई बैठक के दौरान उन्हें ये बात बता भी दी गई थी। तब अजित पवार के नेतृत्व वाले राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी गुट की महाराष्ट्र सरकार में शामिल किया गया था।
राष्ट्रवादी कांग्रेस में अजीत दादा के मन में स्पष्ट है और शिवसेना के नेता शिंदे जी स्वयं मुख्यमंत्री है, तीनों के मन में इस बात की स्पष्टता है कि महायुति के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जी है, महायुति के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जी ही रहने वाले हैं, उसमें कोई बदलाव नहीं होने वाला। महायुति के सबसे बड़े पार्टी के नेता के रूप में मैं इस बात को स्पष्टता के साथ कह देना चाहता हूं।
उनके बयान के बाद सभी को लगा कि शायद अब ये मामला खत्म, लेकिन मामला अभी खत्म नहीं हुआ, क्योंकि इस बयान के बाद प्रफुल्ल पटेल का बयान आ गया। उन्होंने जो कहा उसने बता दिया कि एनसीपी और बीजेपी के बीच सब कुछ ठीक नहीं है। उन्होंने कहा कि अजीत दादा राज्य के वरिष्ठ नेता हैं, इसके साथ ही वो 5 बार उप मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। वो कई सालों से पार्टी के लिए लगातार काम कर रहे हैं। इसे देखते हुए आज नहीं तो कल उन्हें मुख्यमंत्री बनने का मौका जरूर मिलेगा। बहुतों को मिल गया है, इन्हें भी मिलेगा।
आणि अनेक लोकांना मिळालेली आहे. तर मग अजितदादा नाही उद्या नक्कीच, आज नाही म्हणजे उद्या, उद्याच्या नाही, उद्या म्हणजे कधी पण पुढच्या काळामध्ये नक्कीच त्यांना कधी ना कधी संधी मिळते.
अब खास बात यह है कि पटेल का ये बयान दिल्ली से लौटने के बाद आया है। तो ये तो हुए दोनों के बयान। अब खेल समझिए, महाराष्ट्र की कुर्सी के तीन-तीन दावेदार हैं। एक तो खुद एकनाथ शिंदे जो इस समय कुर्सी पर हैं, दूसरे देवेंद्र फडणवीस जो कुछ घंटों के CM बने थे और इस बार भी पूरी उम्मीद थी कि महाराष्ट्र के CM वही होंगे, लेकिन आखिरी समय में उनके ऐलान ने सभी को चौंका दिया। उन्होंने कुर्सी शिंदे को सौंप दी और खुद डिप्टी CM बन गए। जाहिर है ये फैसला उन्होंने खुद तो नहीं लिया होगा, आलाकमान के आदेश पर ऐसा हुआ होगा। यानी अभी तक उनके दिल में CM ना बन पाने की कसक है। अब इस सब में अजीत पवार की भी एंट्री हो गई है। उनके समर्थक दावे कर रहे हैं कि अजीत CM होंगे। इसको हवा तब ज्यादा मिल गई थी जब एनसीपी प्रवक्ता अमोल मिटकारी ने ट्वीट किया था कि अजीत पवार जल्द ही राज्य के मुख्यमंत्री बनेंगे। ये सब अटकलें चल रही हैं और इसी बीच एक तस्वीर आ जाती है। इसमें मोदी और अजीत पवार दिख रहे हैं, ना फडणवीस हैं ना ही शिंदे। इस मुलाकात ने अटकलों का बाजार और गर्मा दिया। अटकलें लगी तो फडणवीस बेचैन हो गए और उन्होंने आगे आकर कह दिया कि ऐसा कुछ नहीं होगा, अजीत CM नहीं बनेंगे। जानकार उनके बयान के तमाम मतलब निकाल रहे हैं। उनका कहना है कि भले ही फडणवीस ने कहा हो कि शिंदे CM है और वहीं रहेंगे, लेकिन असल में उनका कहना है कि शिंदे हटेंगे तो हम CM होंगे। अजीत का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, अजीत कहां से बीच में आ गए? लेकिन जब फडणवीस ने अजीत के CM बनने वाली अटकलों पर ब्रेक लगा दिया, बावजूद इसके प्रफुल्ल पटेल का बयान आना संकेत दे रहा है कि अंदर खाने कुछ तो खिचड़ी पक रही है। प्रफुल्ल ने कहा, बहुतों को मिला है तो अजीत को भी मिलेगा।
आणि अनेक लोकांना मिळालेली आहे. तर मग अजितदादा नाही उद्या नक्कीच, आज नाही म्हणजे उद्या, उद्याच्या नाही.
उद्या म्हणजे कधी पण पुढच्या काळामध्ये नक्कीच त्यांना कधी ना कधी संधी मिळते.
जाहिर है उनका इशारा शिंदे की तरफ था, क्योंकि जानकारों का मानना है कि शिंदे को शिवसेना को तोड़ने का इनाम दिया गया था, इसलिए अजीत को भी एनसीपी तोड़ने का इनाम बीजेपी आला कमान दे सकता है। और दावा तो यह भी किया जाता है कि शिंदे को साइड करने के लिए ही अजीत को लाया गया है, इसलिए बीजेपी अभी पूरी तरह अजीत और उनके समर्थकों पर मेहरबान है। आपको याद भी होगा कि शिंदे गुट के लगातार विरोध के बावजूद अजित पवार को वित्त मंत्रालय सौंपा गया था, यानी आलाकमान अजीत को साधे रखने के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहा है। लेकिन आलाकमान का सिर्फ अजीत पर फोकस करना अब उसे भारी ना पड़ जाए, क्योंकि शिंदे को साइड करने में लगा आलाकमान फडणवीस को भी नाराज कर सकता है। उसका ध्यान नहीं है कि CM की कुर्सी के दावेदार तो फडणवीस भी हैं। ऐसे में जानकार दावा कर रहे हैं कि अगर शिंदे की जगह अजीत CM बने तो फडणवीस को संभालना इस बार बहुत मुश्किल हो जाएगा, जो फडणवीस के बयान से भी संकेत मिल रहा है। इसलिए कहीं ऐसा ना हो कि ये कुर्सी ही बीजेपी को ले डूबे। एक अनार सौ बीमार वाली कहावत तो सुनी थी, लेकिन यहां तो एक कुर्सी और तीन तीन दावेदार वाली स्थिति पैदा हो गई है। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।
राष्ट्रवादी कांग्रेस में अजित दादा के मन में स्पष्ट है और शिवसेना के नेता शिंदे जी स्वयं मुख्यमंत्री है, तीनों के मन में इस बात की स्पष्टता है कि महायुति के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जी है, महायुति के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जी ही रहने वाले हैं, उसमें कोई बदलाव नहीं होने वाला। महायुति के सबसे बड़े पार्टी के नेता के रूप में मैं इस बात को स्पष्टता के साथ कह देना चाहता हूं।